दोस्तों, वेद, स्मृति और गीता और पुराणों में कलयुग का विस्तार से वर्णन मिलता है। इस युग में स्त्रियों का चरित्र और स्वभाव कैसा होगा, इस बारे में इन पुराणों में साफ-साफ लिखा हुआ है। दोस्तों, पुराण कहता है कि काली काल में स्त्रियों पर एक ओर तो बहुत जुर्म हो रहा होगा, पाबंदियां लग रही होंगी, वहीं दूसरी ओर स्त्रियां अपनी इच्छा से बेशर्मी की सारी हदें पार कर जाएंगी। दोस्तों, ये बात जरूरी नहीं है कि सभी स्त्रियां संस्कारहीन होंगी, लेकिन काली काल के प्रभाव में अधिकतर पर इसका असर होगा। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस वीडियो के माध्यम से कि स्त्रियों के बारे में पुराण कलयुग में क्या कहता है, आइए जानते हैं। लेकिन उससे पहले हमारी आपसे रिक्वेस्ट है, आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और रोजाना इसी प्रकार के आध्यात्मिक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए दोस्तों, अब शुरू करते हैं आज का इंटरेस्टिंग वीडियो। दोस्तों, पहला पॉइंट, सुंदरता ही योग्यता होगी। जी हां दोस्तों, कलयुग में स्त्रियां दिन भर अपने सौंदर्य के बारे में ही सोचती रहेंगी। उन्हें अपने केशों के रूपवती होने पर बहुत बड़ा गर्व होगा। कलयुग की स्त्रियां अपनी इच्छा के अनुसार आचरण करेंगी और बेशर्मी की सारी हदें पार कर जाएंगी और स्त्रियां बिल्कुल गंदे गंदे काम करेंगी, जिससे पुरुष भी शर्मिंदा होंगे। दोस्तों, अगला पॉइंट है, धनवान ही योग्य पुरुष होंगे। जी हां दोस्तों, कलयुग में स्त्रियां धनहीन पति को त्याग देंगी, धनवान पुरुष ही स्त्रियों का स्वामी होगा। दोस्तों, अन्याय से धन पैदा करने वाले पुरुषों में उनकी आसक्ति होगी। धनहीन को घृणित, पापी, अयोग्य और गंदा व्यक्ति समझा जाएगा। दोस्तों, अगला पॉइंट है, बेशर्म होंगी स्त्रियां। स्त्रियां माता पिता, गुरु और पति की आज्ञा का पालन नहीं करेंगी तथा पर्दे के भीतर भी नहीं रहेंगी। दोस्तों, बेशर्मी भरे उनके वस्त्र होंगे और शीलता नष्ट हो जाएगी। इतना ही नहीं, वे दुराचारी पुरुषों से मिलने की अभिलाषा करेंगी। दोस्तों, स्त्रियों के कई पुरुषों से संबंध रहेंगे, ना कि खाली अपने पति से। दोस्तों, दैहिक और व्यापारिक हित, इस युग में पुरुष और स्त्री साथ साथ रहेंगे और व्यापार में सफलता छल पर निर्भर करेगी। शारीरिक इच्छाओं की पूर्ति के लिए ही महिला पुरुष एक दूसरे के साथ रहेंगे, ना कि शादी के बंधन में बंधेंगे।
दोस्तों, अगला पॉइंट है कटु वचन बोलने वाली महिलाएं होंगी। जी हाँ दोस्तों, कलयुग की स्त्रियां लोभी, नाटी, अधिक खाने वाली और मंद भाग्य वाली होंगी। अपना ही पेट पालेंगी, क्रोध में भरी रहेंगी, गृह क्लेश करेंगी, देह शुद्धि और ध्यान नहीं देंगी तथा असत्य और हमेशा कड़वा बोलेंगी। दोस्तों, अगला पॉइंट है स्त्रियां होंगी पुरुषों की तरह। जी हाँ दोस्तों, कलयुग में स्त्रियां पुरुषों की तरह दिखेंगी। वे पुरुषों की ही होड़ में पुरुष जैसी हो जाएंगी, पुरुषों की तरह बाल रखेंगी और पुरुषों की ही तरह कपड़े पहनेंगी। वो हर कार्य वही करेंगी जो पुरुष करना पसंद करते हैं। दोस्तों, अगला पॉइंट है विवाह करना नहीं होगा जरूरी। विवाह को धर्म नहीं माना जाएगा, अर्थात कालीकाल में स्त्रियों के लिए विवाह अनिवार्य नहीं होगा। विवाह बस एक समझौता होगा जो दो लोगों के बीच होगा। स्त्रियां पतिव्रत धर्म का पालन करना बंद कर देंगी और पुरुष भी ऐसा नहीं करेंगे। दोस्तों, समय पूर्व भी गर्भवती होगी। कलयुग में स्त्रियां विवाह पूर्व भी गर्भवती हो जाएंगी। घोर कलयुग में पांच, छह अथवा सात वर्ष की स्त्री और आठ, नौ या दस वर्ष के पुरुषों से ही संतान होने लगेगी। सभी वर्णों के लोग कन्या बेचकर निर्वाह करेंगे। स्त्रियों के बहुत बुरे हाल हो जाएंगे। दोस्तों, आप लोग देखते हैं वर्तमान युग में लिव इन रिलेशनशिप, समलैंगिक विवाह, अश्लील वस्त्र, अश्लील नृत्य, वर्णशंकर, जातिवाद, शराबखोरी, सिगरेट का प्रचलन, मिथ्या प्रेम विवाह, दहेज प्रकरण, भ्रूण हत्या, कंडोम का प्रचलन और इसी तरह की तमाम बुराइयां जो हमने आपको वीडियो में बताई, भविष्यवाणी सारी सच साबित होती दिखाई दे रही हैं। तो दोस्तों, आज का वीडियो इतना ही। आज के वीडियो में हमने आपको जो भी जानकारी दी, उम्मीद करता हूं पसंद जरूर आई होगी। मैं मिलता हूं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।